अक्सर जेलों के बारे में जब चर्चा की जाती है तो एक नकारात्मक छवि उभर कर सामने आती है, लेकिन आगरा सेंट्रल जेल उन मिथकों को तोड़ रही है। वो तमाम जो स्टीरियोटिपिकल जो इमेजेस एक लोगों के जहन में कैद रहती है, उसको कहीं ना कहीं तोड़ती हुई नजर आ रही है। किस तरह से लगातार यहाँ ट्रांसफॉर्मेशन का दौर जारी है, आप देख सकते हैं किस तरह से तमाम महापुरुषों की जो कहा जाए जो इमेजेस हैं उनको दीवारों पर वॉल पेंटिंग के ज़रिए उकेरा गया है, ताकि एक सकारात्मक विचार राष्ट्र निर्माण में इन महापुरुषों की क्या भूमिका रही है ये कैदियों के जहन में जाए, ताकि वो भी जब यहाँ रहें और या जब जेल से बाहर जाएं तो कहीं ना कहीं उनके मन में भी एक राष्ट्र के प्रति, समाज के प्रति एक डिवोशन हो, एक कंस्ट्रक्टिव थिंकिंग हो। और यही वजह है कि तमाम आप देख सकते हैं कि चाहे महात्मा गांधी हों, चाहे सरदार वल्लभ भाई भाई पटेल हों, भगत सिंह हैं, तमाम जो महापुरुष हैं उनकी जो इमेजेस हैं उनको दीवारों पर वॉल पेंटिंग के जरिए उकेरा गया है। तो ऐसे में एक मैसेज देने की कोशिश की गई है। इसके साथ ही आ, मैं आपको यहाँ का जो गार्डन दिखाना चाहूँगा, किस तरह से ये आप देख सकते हैं किस तरह से बहुत ही शानदार तरीके से इसकी फिनिशिंग नज़र आ रही है। तो आप जेलों में जो बाहरी जनता सोचती है कि जेल किस तरीके से वहाँ अराजकता रहती है, एक मनमाना रवैया चलता है प्रशासन का, वे वो सारी चीज़ों को कहीं ना कहीं यहाँ उन चीज़ों पर एक उन विचारों पर एक लगाम लगती हुई नज़र आ रही है। हमारे साथ हैं सुपरिटेंडेंट साहब पी के सिंह जी। सर, ये तमाम चीज़ें एक एक इमेज है उस मिथक को तोड़ रही है। किस तरह से आपने लगातार बदलाव किए जब आप यहाँ जेल सुपरिटेंडेंट बन के आए?
ऐसा है कि हमारे यहाँ केंद्रीय कारागार में करीब 96 परसेंट बंदी ऐसे हैं जो कि आजीवन कारावास से दंडित हैं। ये बहुत लंबे समय तक इस कारागार में रहने के लिए विवश हैं, क्योंकि आजीवन होने के कारण प्रायः चौदह साल, पंद्रह साल, अठारह साल, बीस साल तक रहते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि बहुत लंबे समय तक इस लंबी ऊंची चारदीवारी के अंदर अगर ये व्यक्ति अगर रहे और उनमें अगर स्किल का डेवलपमेंट न करें, अगर उनके विचारों में परिवर्तन न करें, तो आदमी निश्चित रूप से वो फ्रस्ट्रेट हो जाएगा, डिप्रेशन में आ जाएगा जो है। तो उसके लिए हम लोगों ने ये प्रयास किया है, हमारे यहाँ बहुत सारे स्किल डेवलपमेंट के लिए उद्योग भी स्थापित हैं। साथ ही हम लोग हर समय इनको बहुत सारे स्किल में इनको प्रशिक्षित भी करते रहते हैं और कुछ ऐसा इनोवेशन करके हम प्रयास करते हैं कि इनको घर जैसा या घर से भी बेहतर माहौल दिया जाए। आप जैसा आप देख रहे हैं कि जब भी कोई आदमी कारागार के बाहर देखता है तो उसको लगता होगा कि पता नहीं उस ऊंची और लंबी चारदीवारी के अंदर ये तथा क्या चल रहा होगा, क्या कर रहे होंगे ये सभी लोग जो हैं जो कि हत्या करके हटाए हैं।
क्या चल रहा है सर? हाँ। मैं देख रहा हूँ सर, मैं देख रहा हूँ साफ सफाई से लेकर गार्डनिंग से लेकर दीवारों पे पेंटिंग से लेकर बहुत शानदार तरीके से ये नज़र आ रहा है कि ये कोई कॉलेज नुमा मुझे कैंपस नज़र आ रहा है। ये सारी चीज़ें ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव बदलाव का कहा जाए प्रतीक है। तो सर, ये किस तरह से आप ऐसे कैदियों को मतलब पहचानते हैं कि इनमें क्या टैलेंट है, कैसे जिम्मेदारी देते हैं?
ऐसा है कि बंदियों, बंदी जब रहते हैं तो रहने के बाद हम लोग उनको स्क्रीन करते हैं और शुरुआती तौर पर हम जानने का प्रयास करते हैं कि क्या ऐसा बंदी है जो कि पहले पूर्व में क्या कर चुका है या कौन से ऐसे मतलब स्किल में आदमी दक्ष है या पूरी तरह से दक्ष नहीं है तो उनको अगर मान लीजिए खेत हाँ हाँ खेत, खेती का काम जानता है मान लीजिए तो खेती वाले व्यक्ति को ला करके हम, हमारा जो फार्म है उसमें लगाते हैं और उनसे हम जानने का प्रयास करते हैं कि इसे मान लीजिए कि हमारे पास सब्जियाँ उगाई जाती हैं तो उनसे हम प्रयास करते हैं अच्छा बताओ ये सब्जी अगर हमें किसका उत्पादन हमें ज़्यादा करना है या कुछ अलग अलग तरह की सब्जियाँ पैदा करनी है, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए जो है।
हम्म। थोड़ा एफर्ट से ट्रेंड किया जाता
तो बहुत सारे बंदी खुद ही बताते हैं कि अगर साहब इसमें ये परिवर्तन कर दिया जाए तो इसमें सब्जी का उत्पादन बढ़ जाएगा जो है। इसी प्रकार जब यहाँ पे काम करते हैं आप देखते हैं कि गार्डनिंग का काम इतना साफ सुथरा स्वच्छ, और हर समय आप देखेंगे कि ये पेड़ पौधे लगे हुए हैं। यहीं बगल में एक मंदिर भी है जिसमें बंदी देखते
मैं देख रहा हूँ सर आपने तमाम सर महापुरुषों की पेंटिंग कराई है, ये ये इसका क्या आपकी नज़र में
और ये पेंट इसका इसका ये है कि हमारे यहाँ कुछ ऐसे बंदी हैं जो कि पेंटिंग जानते थे, तो हम लोगों ने ये कहा कि भाई ये हमारा पार्टीशन वाल है, हर व्यक्ति इससे होकर के गुजरता है। अगर हॉस्पिटल जाएगा तब यही जाएगा, जब अपने चक्र में जाएगा तो यहीं से होकर के जाएगा, मंदिर जाएगा तो यहीं पर जाएगा, सर्किल नंबर तीन में जाएगा तो यहीं से जाएगा। तो हम लोगों ने ये सोचा कि क्यों नहीं इस, इस जो पार्टीशन वाल है जहाँ से हर व्यक्ति गुजरता है तो इसमें कुछ इस प्रकार पेंटिंग मतलब उकेरा जाए ऐसे महापुरुषों को जिन्होंने इस देश के लिए अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया, उनकी पेंटिंग बना करके और उनके किए गए मतलब कृतित्व और उनके व्यक्तित्व के विषय में इनको बताया जाए जो है। तो इससे प्रेरणा लेकर के हम लोगों ने इस राष्ट्र प्रेम की भावना पैदा की और साथ ही जो पेंटिंग बनाने वाला व्यक्ति है उसको यहाँ पे लगा करके और कुछ और को प्रशिक्षित किया गया जो है, ट्रेनिंग भी दिला रहे हैं।
अच्छा, आप ट्रेनिंग भी दिला रहे हैं, हम्म।
और यही नहीं, जैसे हमारे पास जैसे फर्नीचर उद्योग है तो फर्नीचर उद्योग में तीस पैंतीस आदमी हमारे हर समय हर समय काम करते हैं। कई बार हो जाता है कि काम करते करते उनका स्किल डेवलपमेंट होता है, वो पारिश्रमिक अर्जित करते हैं। और मैं ये आपको बताना चाहूँगा कि कई ऐसे बंदी हैं जिनके घर का खर्च भी जो यहाँ पारिश्रमिक पाते हैं, जो मेहनत मजदूरी करते हैं, उससे जो पैसा अर्जित करते हैं, उनके परिवार का खर्च चलता है, उनके बच्चे पढ़ाई लिखाई करते हैं, उनके केस की पैरवी भी इसके माध्यम से होती है। तो इसकी सार्थकता, इस कारागार की एक सुधार केंद्र के रूप में सार्थकता तभी बन पाएगी जबकि उनके हाथों को हुनरमंद बनाया जाए।
हुनरमंद बनाए और जब वो यहाँ से निकले तो मुख्य धारा में आ सकें।
यहाँ से जब निकले बिल्कुल मुख्य धारा में आकर के वो।
तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से स्किल्ड किया जा रहा है, ट्रेंड किया जा रहा है, उनके हाथों में कहीं ना कहीं हुनर जो विकसित करने की पूरी तरह से कवायद है। और यही यही वजह है कि आगरा सेंट्रल जेल एक जेल नहीं है, एक सुधार गृह बन चुका है। और यही वजह है कि जब से जो वी के सिंह हैं, जो जेल सुपरिटेंडेंट हैं, उनके उन्होंने जब यहाँ का जिम्मेदारी संभाली है, लगातार एक के बाद एक बड़े प्रयास किए जा रहे हैं, सकारात्मक बदलाव लाया जा रहा है। और इसकी जो कहा जाए तारीफ अभी हाल ही में जो कारागार मंत्री बनाए गए हैं धर्मवीर प्रजापति, उन्होंने भी की है। तो कुल मिला के कहा जाए ज़बरदस्त ट्रांसफॉर्मेशन का दौर इस समय आगरा सेंट्रल जेल में चल रहा है। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।